So hello everyone, welcome back to I smart study point. तो देखिए इसमें हम बात करेंगे क्लास टेंथ प्रश्नावली 10.2 की, ठीक है। तो देखिए इसमें क्या दिया हुआ है, पहला क्वेश्चन है इसका, एक बिंदु Q से एक वृत्त की स्पर्श रेखा की लंबाई 24 सेंटीमीटर है, ठीक है। तो कोई देखो भाई, कोई बिंदु अपने पास ये Q है, ये कोई बिंदु अपने पास क्या है, ये कोई बिंदु Q है, एक ये वृत्त है, ठीक है। तो इस बिंदु Q से, ठीक है, तो इस बिंदु Q से इस वृत्त की स्पर्श रेखा की लंबाई 24 सेंटीमीटर दी हुई है, यही तो बोला था, ठीक है, कि एक बिंदु Q से एक वृत्त के वृत्त पर स्पर्श रेखा की लंबाई 24 सेंटीमीटर है तथा Q की केंद्र से दूरी 25 सेंटीमीटर है। Q की केंद्र से दूरी, तो वृत्त का केंद्र भाई क्या होगा, यही तो होगा, ठीक है। तो इस Q की, इस Q की इस केंद्र से दूरी कितनी है, इस Q की केंद्र से दूरी 25 सेंटीमीटर दी हुई है क्वेश्चन में, किताब ले लीजिए अपनी अपनी, ठीक है। तो पूछा है कि वृत्त की त्रिज्या, वृत्त की त्रिज्या है इन ऑप्शन में से, तो देखिए यहाँ पे ये जो पूछा है ये वृत्त की त्रिज्या होगी, ठीक है। तो देखिए हमने एक चीज़ बताई थी आपको पिछली वीडियो में 10.1 में, यदि आपने नहीं देखा तो उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, देख लीजिए। तो हमने एक चीज़ बताई थी कि स्पर्श रेखा जो होगी वो केंद्र के साथ यहाँ पे 90 डिग्री का एंगल बनाती है हमेशा, ठीक है। बेसिक कॉन्सेप्ट में बताया था हमने आपको और क्वेश्चन भी कराए हैं, ठीक है। तो देख लीजिए वहाँ से, ठीक है। तो देखिए जब ये 90 डिग्री का बना दिया तो ये अपना लंब हो गया, ये अपना कर्ण हो गया, ये अपना आधार हो गया, तो मिल जाएगी सारी चीज़। तो सबसे पहले जो जो दिया है वो लिख लीजिए। देखिए जो दिया होता है वो हमें लिखना पड़ता है, ठीक है, ठीक है। तो लिखना पड़ेगा स्पर्श रेखा की लंबाई, स्पर्श रेखा की लंबाई कितनी दी हुई है हमें, 24 सेंटीमीटर। लिखो बिंदु Q की केंद्र से दूरी, केंद्र से दूरी कितनी है, 25 सेंटीमीटर, ठीक है। इसे O मान लो केंद्र को, ठीक है। तो त्रिज्या हमें निकालनी है वृत्त की, त्रिज्या हमें निकालनी है। तो देखिए समकोण त्रिभुज बनना है, इसमें पाइथागोरस के प्रमेय अप्लाई कर देंगे। तो लिखिए समकोण त्रिभुज किसमें, ये क्यू ओ इसे मान लीजिए ए, पी मान लीजिए, तो पी क्यू ओ पी में, ठीक है। तो लिखिए समकोण त्रिभुज क्यू पी ओ में, क्यू पी ओ में पाइथागोरस की प्रमेय से, पाइथागोरस की प्रमेय से क्या होती है, कर्ण का स्क्वायर बराबर आधार का स्क्वायर प्लस लंब का स्क्वायर। कर्ण क्या है अपने पास, कर्ण 25 है तो 25 का स्क्वायर हो जाएगा बराबर आधार कितना है, आधार ओ पी है यानी त्रिज्या ओ पी का स्क्वायर प्लस लंब कितना है 24 यानी कि 24 का स्क्वायर। तो ये हो जाएगा 25 का स्क्वायर छः सौ पच्चीस बराबर ओ पी का स्क्वायर प्लस 24 का स्क्वायर पाँच सौ छिहत्तर। ये इधर आ जाएगा तो माइनस में आ जाएगा, तो ये हो जाएगा छः सौ पच्चीस माइनस पाँच सौ छिहत्तर बराबर ओ पी का स्क्वायर। घटा देंगे इसमें से, पंद्रह में से छः जाएगा कितना बचेगा पंद्रह, पंद्रह में छः गया नौ, ठीक है। और ये यहाँ कितना बचा, कुल मिला के यहाँ पे उनचास बचेगा, उनचास बराबर ओ पी का स्क्वायर। तो यहाँ से स्क्वायर हटेगा, इधर जाकर अंडर रूट लग जाएगा, तो अंडर रूट उनचास बराबर ओ पी। तो उनचास किसका अंडर रूट होता है, सात का, ठीक है, बराबर ओ पी। और ओ पी क्या थी, वृत्त की त्रिज्या, ठीक है, ओ पी क्या थी, वृत्त की त्रिज्या। तो देखिए पहला क्वेश्चन हल हो गया है, सात सेंटीमीटर है, ठीक है, त्रिज्या। दूसरा क्वेश्चन देखते हैं वो क्या है। सो देखिए गाइस अगला अगला क्वेश्चन क्या है हमारे पास, दूसरा, आकृति 10.11 में यदि टी पी टी क्यू केंद्र ओ वाले किसी वृत्त पर दो स्पर्श रेखाएं हैं, तो देखिए ये ये टी है अपना, ये पी है, ये क्यू है और ये ओ है। टी पी टी क्यू केंद्र ओ वाले किसी वृत्त पर दो स्पर्श रेखाएं हैं, तो देखिए ये टी पी स्पर्श रेखा है, ये टी क्यू स्पर्श रेखा है। इस प्रकार की कोण पी ओ क्यू 110 डिग्री है, यानी कि कोण पी ओ क्यू ये हमारे पास 110 डिग्री है। तो कोण पी टी क्यू बताना है हमें, कोण कौन सा, पी टी क्यू, ये वाला कोण हमें बताना है। बीच में क्या है, टी है ना, तो ये वाला एंगल हमें बताना है। देखिए बहुत आसान क्वेश्चन है। देखिए किसी क्वेश्चन आपने देख लिया, किसी वृत्त पर दो स्पर्श रेखाएं पी टी और पी क्यू हैं, टी क्यू हैं, ठीक है, क्यू टी, और इसका ये वाला एंगल हमें 110 डिग्री दिया, तो ये वाला एंगल पूछा है, ठीक है। तो देखिए मैंने बताया था कि जब भी स्पर्श रेखा केंद्र पे होगी तो स्पर्श रेखा केंद्र के साथ 90 डिग्री का एंगल बनाती है, ठीक है। ये भी स्पर्श रेखा 90 डिग्री का एंगल बनाएगी, ठीक है, बता दिया ये पहले ही। तो देखिए ये जो बनना है ये एक चतुर्भुज टाइप का बनना है, बनना है ना, एक चतुर्भुज टाइप का ही तो बनना है ये, देखिए ध्यान से। तो चतुर्भुज के चारों कोणों का योग कितना होता है, एक सौ सॉरी तीन सौ साठ डिग्री। तो कर दीजिए, जो जो दिया हुआ उसको लिख लीजिएगा आप, हम सॉल्व करते हैं सीधे। लिखिए चतुर्भुज चतुर्भुज के चारों कोणों का योग बराबर 360 डिग्री। तो देखिए यहाँ पर रहेगा कोण P प्लस कोण O, सीधे लिख सकते हैं हम, एक बार में लिख सकते हैं, या लिख सकते हैं आप कोण पी ओ क्यू, या लिख सकते हैं कोण टी पी क्यू, कैसे भी लिख सकते हैं, सिंगल भी लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। कोण P प्लस कोण O प्लस कोण Q प्लस कोण T, कितना इनका योग? 360, ठीक है। कोण P 90 डिग्री प्लस कोण O 110 डिग्री प्लस कोण Q ये भी एक, नब्बे डिग्री प्लस कोण T हमसे पूछा था बराबर 360 डिग्री। यही तो कोण पूछा था, लिख लिख रखा था उसमें कि कोण पी टी क्यू, सॉरी कोण पी टी क्यू किसके ज्ञात कीजिए, तो पी टी क्यू यही वाला कोण पूछा था हमने, कोण टी लिख दिया ऐसे, कोई प्रॉब्लम नहीं है। नब्बे नब्बे एक सौ अस्सी, नब्बे नब्बे सौ, ठीक है, एक सौ अस्सी हो जाएगा ये, प्लस एक सौ दस प्लस कोण टी बराबर तीन सौ साठ, ये दोनों जुड़ जाएंगे और इधर पहुंच जाएंगे, तो कितना हो जाएगा एक सौ अस्सी और एक सौ दस, जीरो आठ और एक नौ और ये दो सौ नब्बे, तीन सौ साठ डिग्री, ये उधर जाएगा, ओ सिट प्लस कोण टी तो लिखना भूल गए, ठीक है। तो कोण टी बराबर तीन सौ साठ माइनस दो सौ नब्बे, तो यहाँ बचेगा कोण टी बराबर कितना, सत्तर, सत्तर डिग्री बचेगा, ठीक है। तो ये अपना कोण टी निकल आया, ठीक है। कितना आसान था ये भी क्वेश्चन, ठीक है। तो अगला क्वेश्चन क्या है वो देखते हैं अब। कोण टी यानी कि ये वाला कोण अपने पास कितना है, सत्तर डिग्री है, ठीक है। आसान था ना, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन चल रहे हैं ये। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में देखते हैं क्या है। सो गाइस देखिए अगला क्वेश्चन क्या है, यदि एक बिंदु P से O केंद्र वाले किसी वृत्त पर पी ए पी बी स्पर्श रेखाएं परस्पर 80 के कोण पर झुकी हों तो कोण पी ओ ए बराबर है, ज्ञात करना है इसका मतलब। तो P से O केंद्र वाले किसी वृत्त पर पी ए पी बी स्पर्श रेखाएं, तो देखिए ये कोई वृत्त है जिसका केंद्र O है, इसके बाहर कोई बिंदु हम P ले लेते हैं, यहाँ पे ले लिया मान लेते हैं, ठीक है। तो इस बिंदु P से दो स्पर्श रेखाएं हैं, दो स्पर्श रेखाएं हैं, ठीक है, ये दो स्पर्श रेखाएं हैं, ठीक है। तो ये जो दो स्पर्श रेखाएं हैं ये दोनों 80 के कोण पर झुकी हैं, यानी कि इनका बीच का कोण कितना है, 80 का कोण है, ठीक है। तो कोण पी ओ ए पूछा है हमसे, ठीक है। ये मान लेते हैं हम ए है, ये मान लेते हैं बी है। तो देखिए ये यहाँ से मिल जाएगा, ठीक है, क्योंकि हमें कौन से, और ये यहाँ से मिलेगा और ये यहाँ से मिलेगा। अब हमने ये मिलाया क्यों, ठीक है, ये थोड़ा रॉन्ग हो गया, ये थोड़ा ऐसे झुकेगा, टेढ़ा करके मिलेगा थोड़ा, तो आप टेढ़ा करके मिलाइएगा, कोई दिक्कत नहीं है। तो हमसे पूछा है पी ओ ए, यानी ये वाला एंगल हमसे पूछा है, ठीक है, ये वाला एंगल पूछा है ना, तो कोई दिक्कत नहीं है, बता देंगे इसको भी। देखिए ये वही है, स्पर्श रेखा केंद्र के साथ हमेशा नब्बे का कोण बनाएगी, ये नब्बे और ये भी नब्बे हो जाएगा। तो ये भी तो एक चतुर्भुज टाइप का बन गया, ध्यान से देखिए चतुर्भुज टाइप का तो बन गया, ठीक है। हमें ये वाला कोण बनाना है ना, ये वाला कोण बताना है, इसको हम बता देंगे आसानी से। तो लिखिए आप भाई, चतुर्भुज के चारों कोणों का योग बराबर 360 डिग्री होता है। कैसा भी चतुर्भुज है लेकिन उसमें जितने भी कोण होंगे उनका योग 360 डिग्री होगा। कोण अलग अलग हो सकते हैं लेकिन जो योग होगा वो 360 डिग्री ही होता है। तो यहाँ पे हो जाएगा कोण ए, मैं सिंगल लिखता हूँ, ठीक है, जैसे कोण ए प्लस कोण पी प्लस कोण ओ प्लस कोण बी, इनका योग होगा 360 डिग्री। कोण ए अपने पास 90 है प्लस कोण पी अपने पास 80 है प्लस कोण ओ अपनों को निकालना है पहले, प्लस कोण बी भी अपने पास 90 है, बराबर 360 डिग्री। 90 और 90 180 प्लस 80 प्लस कोण ओ बराबर 360 डिग्री। 180 और 80 कितना रहेगा, जीरो, आठ आठ सोलह का छः हासिल एक और ये दो, दो सौ साठ हो जाएगा, प्लस कोण ओ बराबर 360। तो कोण ओ बराबर 360 माइनस 260, तो कोण ओ बराबर 360 में से 60 गए, 260 गए तो 100 बचा, ठीक है। तो जो कोण ओ था अपने पास वो 100 आ गया, लेकिन ये हमारे पास ये वाला कोण आया है, कोण A P sorry A O B, इसे लिख सकते हैं हम कोण ए ओ बी, कोण ओ ए ओ बी कितना ये 100 डिग्री है, लेकिन हमें बताना था पी ओ ए, इसका आधा, ये मिला हमें पूरा, हमें इसका आधा बताना था, तो आधा क्या हो जाएगा भाई, कोण पी ओ ए यानी कि कितना हो जाएगा इसका आधा, 50 डिग्री, ठीक है। इस तरीके से आप निकाल सकते हैं इसको। या दूसरा तरीका क्या कर सकते हैं कि जब ये त्रिभुज जो बन गया अपना, इन दोनों को आप सर्वांगसम सिद्ध कर दीजिए। सर्वांगसम नाइन्थ में आपने पढ़ा होगा सर्वांगसम सिद्ध करना, ठीक है। तो देखिए इसकी ये वाली साइड और ये वाली साइड बराबर है, तो साइड बराबर है, ये वाला एंगल बराबर है, और ये वाला, ठीक है, साइड ये वाली बराबर है, ये वाला साइड बराबर है, ये वाली साइड बराबर है दोनों की, और ये वाला एंगल बराबर है। तो साइड एंगल साइड से ये सर्वांगसम हो जाएगा। इस तरीके से सर्वांगसम सिद्ध कर देंगे तो उसके सभी पार्ट बराबर होते हैं, आसान हो जाएगा। या फिर आप प्रॉपर इस तरीके से करेंगे तब भी आपका क्वेश्चन सॉल्व हो चुका है, ठीक है। तो देखिए चौथा क्वेश्चन क्या है, सिद्ध कीजिए कि किसी वृत्त के किसी व्यास के सिरों पर खींची गई स्पर्श रेखाएं समांतर होती हैं, ये हमसे पूछा है। तो देखिए ये अपने पास कोई व्यास है, ठीक है, ये वृत्त अपने पास, इसका कोई ये व्यास है, तो इस व्यास के सिरों पर यानी कि आखिरी सिरों पर दो स्पर्श रेखाएं हम ऐसे खींच देते हैं, ठीक है, ये हो गई एक, और एक हम ऐसे खींच देते हैं, ठीक है, एक ये हो गई। तो हमें सिद्ध करना पड़ेगा कि ये जो दोनों स्पर्श रेखाएं हैं ये समांतर हैं, ये हमें सिद्ध करना है, ठीक है। तो देखिए बहुत आसान है, इसकी हिंदी लिख लेते हैं फिर आपको समझाते हैं। सो देखिए ये था कि माना सी डी व्यास का कोई वृत्त है, तो सी डी व्यास का कोई वृत्त हो गया, ए बी तथा ई एफ स्पर्श रेखाएं हैं, ए बी तथा ई एफ स्पर्श रेखाएं हैं। तो हमसे ये क्वेश्चन में पूछा था, ध्यान दीजिए, देखिए एक बार और दिखा देते हैं कि सिद्ध कीजिए कि किसी वृत्त के किसी व्यास के सिरों पर खींची गई स्पर्श रेखाएं समांतर होती हैं। तो ये कोई वृत्त हो गया, ये इसका व्यास हो गया, तो इसके सिरों पर दो स्पर्श रेखाएं खींची हैं और ये सिद्ध करना है कि ये दोनों समांतर हैं, समांतर है ना। तो देखिए क्लास नाइन्थ में आपने पढ़ा होगा कि अगर दो समांतर रेखाएं हैं और इस पे मैं अगर तिरछी रेखा कोई खींच दूं तो इसका जो ये वाला कोण होगा वो इसके बराबर होगा, यानी कि ये होते हैं दोनों एकांतर कोण। अगर दो समांतर रेखाएं हैं और उन पे मैं तिरछी रेखा खींच दूं तो जो ये वाला एंगल होता है वो इसके बराबर होता है ऑटोमेटिकली। ये शर्त होती है एक कि अगर ये वाला एंगल इसके बराबर है तो ये दोनों समांतर रेखाएं हैं। तो यहाँ पे भी तो वही बात हो रही है, देखिए ये दो समांतर रेखाएं टाइप की हैं, सीधी रेखाएं हैं और इन पे एक तिरछी रेखा जा रही है, ठीक है। तो अगर मैं ये वाला एंगल इसके बराबर सिद्ध कर दूं, ठीक है, तो ये दोनों रेखाएं ऑटोमेटिकली समांतर हो जाएंगी, ठीक है, आसान है ना। तो लिखिए, देखिए, और ये अपने पास इसका केंद्र ओ मान लेते हैं, तो जो स्पर्श रेखा है वो केंद्र के साथ हमेशा 90 डिग्री का कोण बनाती है, ठीक है। तो लिखिए भाई कोण ए सी ओ, एंगल ए सी ओ बराबर कितना रहेगा, 90 डिग्री। स्पर्श कारण भी लिखिए साइड में, स्पर्श रेखा केंद्र के साथ, केंद्र के साथ 90 डिग्री का कोण बनाती है, ठीक है। तो कोण ए सी ओ 90 डिग्री है और कोण, कोण O D F, O D F यानी कि ये वाला कोण, कोण ओ डी एफ ये भी कितना हो जाएगा 90 डिग्री, ठीक है। क्यों, इसका भी वही कारण है क्योंकि देखिए ये अपने पास स्पर्श रेखा है और ये केंद्र के साथ 90 डिग्री का कोण बना रही है, ठीक है। तो ये भी 90 डिग्री का हो जाएगी, तो ये दोनों बराबर हो गए ना कोण, यानी कि ये वाला कोण इसके बराबर हो गया, ठीक है। तो लिखिए कोण ए सी ओ बराबर कोण ओ डी एफ बराबर के साइड में लिखिए एकांतर कोण, एकांतर कोण, ठीक है। तो लिखिए अतः इस शर्त से सिद्ध होता है, सिद्ध होता है कि जो ए बी रेखा है यानी स्पर्श रेखा वो समांतर है किसके, ई एफ के, ई एफ के। ये समांतर का चिन्ह होता है ऐसे करके, ठीक है। तो I hope आपको ये वीडियो में जो चारों क्वेश्चन बताए हैं समझ में आए होंगे, ठीक है। सो ऐसे ही वीडियो लगातार आपको इस चैनल पे मिलते रहेंगे और इम्पोर्टेंट वीडियो भी। हम मिलेंगे आपसे नेक्स्ट किसी वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, भारत माता की जय। चैनल पर पहली बार है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और हाँ, अ, अगर आप Chapter-1 से देखना चाहते हो तो उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर देख लीजिए।